कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और आज मेरा वीडियो आप लोगों को मालूम है कि किसके ऊपर है, लेकिन मैं ये बोलूँगी अभी कि कल एक गंदगी की कम्युनिटी उसने छापी थी और मैं ये कहूँगी कि जो चीज़ उसने की मुझे बहुत ही अजीब लगी, डिस्कस्टिंग लगी, क्योंकि यार एक तरफ से तुम इतना ज्ञान देती हो कि ऐसा करो वैसा करो और एक तरफ से तुम वही चीज़ें ला रही हो और कम्युनिटी में लगा रही हो, पड़ोसियों ने ये किया। तो मतलब मैं ये बोलूँगी कि इनके घर में इनके पापा इनके भाई तक इनके वीडियोस देखते हैं, तो आप ये समझो कि क्या कर रही है, सच में क्या कर रही है यार। मेरे को शर्म आ रही है। मैंने कल इसीलिए ना इस टॉपिक को कवर भी नहीं किया, because अगर मेरे घर में भी कोई मेरा वीडियो देखे तो कम से कम इतनी गंदी चीप हरकत नहीं करूँगी मैं, मैं नहीं कर सकती। मैं ऐसे गंदगी इतनी ज़्यादा नहीं देख सकती, ना ही कर सकती, तो मैं तो दूर हूँ इन सब चीज़ों से। लेकिन हाँ, मैं इतना ज़रूर बोलूँगी कि शर्म आनी चाहिए तुम्हें कि तुमने इतनी गंदी चीज़ें की हैं और फिर वो चीज़ें सोशल मीडिया पे डालकर तुम दिखा रही हो। अब दुनिया में जो चीज़ें भगवान ने बना रखी हैं वो तो बना ही रखी हैं, जो चीज़ होनी है वो तो होनी ही है। और साथ में ये जो सेफ्टी है या जो भी है, हर एक पर्सन का पर्टिकुलर एक मतलब होता है सबका अपना अपना। लेकिन तुम्हें मैं मेरे को ये समझ में नहीं आया कि तुम्हारे घर में गंदगी, जब तुम्हारे घर में कीड़े घूम सकते तो ये क्या ही बड़ी चीज़ हो गई। एक टाइम पे तो तुम भी यूज़ कर रही होगी ये सब चीज़ें, है ना। और क्या पता क्या कर रही हो क्या नहीं कर रही हो, किसका है किसका नहीं है, हमें क्या लेना था। मुझे ये समझ में नहीं आया कि सोशल मीडिया पे ये दिखाने का क्या मतलब हुआ। पड़ोसियों ने किया तो जाके पड़ोसियों को कांटेक्ट करो ना। सोशल मीडिया पे कम्युनिटी डालकर क्या हो जाएगा, कुछ नहीं हो जाएगा। और इतनी गंदी हरकत, इतनी चीप हरकत तुम कर रही हो, तुम्हें शर्म भी नहीं आ रही है। शर्म तो चलो छोड़ो, उससे तो दूर दूर तक तुम्हारा कुछ लेन देन है नहीं, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगी कि तुम्हारे पापा और तुम्हारे भाई तक ये सब देख रहे होंगे, तो सोचो कि कहाँ तक पहुँच गई हो, कितनी गंदगी कर रही हो तुम। अगर ये पर्सनली किसी ने ऐसा किया है, पड़ोसियों ने किया है, तो तुम्हारा कहना ऐसा है कि पड़ोसियों ने किया है, है ना, तो ये पड़ोसियों से बात करती ना तुम जाके। सोशल मीडिया पे फ़ोटो लगाकर क्या हो जाएगा, मुझे वो समझ में नहीं आया। इतना गंदा करती हो, तुम्हें शर्म नहीं आती क्या ज़रा भी? एक बार सोचना चाहिए इंसान को कि भाई हम क्या कर रहे हैं, लेकिन तुम सोचना तो दूर की बात है, तुम्हें तो समझ में ही कुछ नहीं आता कि तुम कर क्या रही हो। मेरे को सच में तुम्हारे बारे में सोच के ना बहुत अजीब सा फील हो रहा है इस टाइम, इस टाइम कि इतना कैसे कोई गिर सकता है, है ना।
चलो उसके बाद आती हूँ इनके बाकी टॉपिक्स के ऊपर। जैसा कि आप सबको पता है, कल इनका एक वीडियो आया देवर के बारे में कि देवर को मतलब आप लोग बोलते हो कि मैं पसंद करती हूँ, ये करती हूँ, वो करती हूँ, लेकिन हालांकि अभी जो सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंगली इन्होंने अपना ज्ञान दिया कि जो भी मेरा देवर के प्रति था वो सब था, उस टाइम पे था, अब नहीं है, है ना। अब वो अच्छी लाइफ जी रहे हैं, मैं अपने साइड हो गई हूँ, मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं बचा, ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ, ऐसे करके इन्होंने कहानी सुनाई। तो मैं ये कहूँगी कि जब तुम आज बोल रही हो कि भाभी जो होती है माँ समान होती है, है ना, तो भाभी अगर माँ समान होती है तो फिर तुमने ये चीज़ ऐसी क्यों दिखाई कि मतलब उस टाइम लाइव में तो तुमने यही बात बोली थी अपनी सास को कि अगर आपका एक बेटा मर गया था तो तुम मुझे देवर से शादी करवा देते, देवर क्यों नहीं दिया मुझे, है ना। और अगर भाभी माँ समान होती है तो उस समय माँ कहाँ गायब हो गई थी उस देवर की, उस लड़के की माँ समान भाभी कहाँ गायब हो गई थी। और आज की डेट में भी अगर भाभी माँ समान होती है और तुम्हें मालूम है कि वो देवर तुम्हें पसंद नहीं करता, अगर उस लड़के ने अपनी तरफ से तुम्हें अपने रूम से जाने के लिए कह दिया, जब अभी तुम बीच में गई थी तब उसने कह दिया हो, क्योंकि वो तुमसे डरता है, तुम जहाँ देखो वहाँ वीडियोस बनाती हो और वो नहीं आना चाहता वीडियोस में, वो अपनी प्राइवेसी लीक नहीं, नहीं करना चाह रहा, तो तुम्हें इतना ज़्यादा बुरा लग गया कि तुमसे बर्दाश्त नहीं हुई, तुम एकदम पागल हो गई, बौखला गई, तुम्हें समझ में नहीं आया कि क्या कर रहे हैं ये लोग, है ना। तुमने इतना ज़्यादा गंदा करके दिखा दिया और इतनी गंदगी में तुमने ये सब चीज़ें कर दी। लेकिन मैं ये ज़रूर बोलूँगी कि जो तुमने किया, तुम्हें एक बार भी शर्म नहीं आई कि तुमने क्या किया। तुमने बोला कि उसने मुझे ऐसा बोला, मुझे इतना हर्ट हो गया कि मेरे पति होते तो ये सब नहीं होता, ये हो गया वो हो गया, है ना। उसके बाद तुमने वही मतलब सास तुम्हारी, अब तुम आज बोल रही हो कि मेरी सास रात को मेरे पास आई, उन्होंने देखा मैं रो रही हूँ, उन्होंने मुझे चुप कराया और वो खुद भी रो रही थी और उन्होंने मुझे अपना प्यार दिखाया, मुझे किस किया। मैं ये कहूँगी कि जब उन्होंने इतना किया तुम्हारे लिए, और ये चीज़ हमने भी देखी है वीडियोस में कि तुम्हारे लिए बहुत कुछ अच्छा किया है उन्होंने, इस बार हमने भी देखा है, इस बार क्या हमने तो फर्स्ट टाइम ही देखा है कि तुम्हारे साथ कैसा क्या reaction रहा है उनका, है ना। लेकिन जितना उन्होंने किया उतना तुमने नहीं किया, मैं साफ बोल रही हूँ उस चीज़ को, तुमने एक परसेंट भी नहीं किया। और ऑफ कोर्स तुम उस चीज़ों पे और गंदा करके आई हो चीज़ों को, जो तुम्हारी एक नफ़रत तुम्हारे देवर के साथ तुम्हारा एक गलत कनेक्शन हुआ पड़ा है या नफ़रत उनके मन में है। भगवान जाने कि आर वाला केस सच था या झूठ था, मेरे हिसाब से सच ही होगा तभी वो इतनी नफ़रत करता है, अदरवाइज़ उसको इतनी नफ़रत तो नहीं होनी चाहिए, है ना। वो अगर इतनी नफ़रत करता है, छोटा बच्चा भी नहीं है, शादीशुदा आदमी है, तो उसको पता है कि भाई मेरे को क्या कैसे करना है, है ना। कोई कान तो भर नहीं रहा उनके। तो मैं ये कहूँगी कि अगर वो बंदा इतनी नफ़रत कर रहा है तो तुम्हें तो ये सोचना चाहिए था कि उसकी नफ़रत कैसे कम की जाए या क्या कुछ ऐसा हो कि हम नॉर्मली आए हैं, दो दिन के लिए आए हैं तो दो दिन में वापस चले जाएंगे, कोई बात नहीं, बात ख़त्म, है ना। एक दिन वीडियो तुम्हारा ना भी आता तो कोई बहुत बड़ी कहानी नहीं हो जाती, एक दिन दो वीडियो आ जाते तो कोई दिक्कत नहीं थी। वीडियो का क्या है, वीडियो तो तुम अगले दिन तीन की जगह चार डाल देती तो भी कवर अप हो जाता कि एक दिन दो आई तो दूसरे दिन चार आई तो पूरी हो जाएंगी वीडियो। वीडियो बना बना तो रही थी ना तुम, सिर्फ एडिटिंग नहीं हुई तो चलो कोई बात नहीं, उस टाइम को तुम एंजॉय कर सकती थी उन लोगों के साथ। उस टाइम को जब उन्होंने अपने पास तुम्हें बुलाया है तो उस टाइम को उनको देना चाहिए था तुम्हें, ना कि तुम्हें अपने फोकस करना चाहिए था वीडियोस पे। वीडियोस का कुछ नहीं है, तुमने साढ़े तीन सौ रुपये रात को भी कमाने थे वही वीडियो से, वही वीडियो अगर तुम अगले दिन पोस्ट कर देती सुबह तो भी साढ़े तीन सौ ही बनता उसमें, है ना। तो मैं ये कहूँगी कि तुमने जानबूझ के ये सब चीज़ें की और आज की डेट में तुम उनके बारे में इतना गंदा बोल चुकी हो, इतना गंदा बोल चुकी हो, जबकि वो बुज़ुर्ग इंसानों ने तुम्हें बुलाया, तुम्हारे बच्चे की पूजा करवाई। पूजा क्यों करवाई? क्योंकि वो सच में उसका भला चाह रहे थे, नहीं तो वो नहीं करवाते पूजा, लेकिन उन्होंने भला चाहा तो उन्होंने पूजा भी करवाई, सब कुछ किया। लेकिन तुमने बदले में क्या किया? तुमने देखा भी इस चीज़ को? तुमने बहुत गंदा किया है उनके साथ, बहुत ज़्यादा गंदा किया है। और अभी इतना गंदा करने के बाद भी तुम्हें शर्म नहीं आ रही है, तुम्हें एक बार भी फील नहीं हो रहा कि यार मैंने क्या किया है। और ऊपर से उन बुज़ुर्ग इंसान के बारे में तुम मतलब ये बता रही हो कि मुझे देवर ने गंदा बोला तो मैंने पति का टैटू हटवा दिया। ये बात बहुत अच्छी है। मैं ये कहूँगी कि जब तुम्हें देवर ने अपने रूम से जाने के लिए बोला तो तुमने पति का टैटू हटवा दिया, लेकिन उसी पति का बच्चा लेके घूम रही हो तो वो बच्चा भी फिर उन्हीं को दे दो, फिर बच्चा लेके क्यों घूम रही हो? बच्चा भी फिर उन्हीं को दे दो, वो भी तो तुम्हारे पति की निशानी है, फिर वो क्यों नहीं करती हो तुम? मुझे वो चीज़ समझ में सच में नहीं आ रही है। Because तुम्हारा पता है क्या है, तुम्हारा ये सीन है कि तुम्हें जितना भी कोई कुछ भी बोल ले, समझा ले, तुम्हारी बुद्धि में नहीं घुसता है। तुम्हें हर चीज़ में अपना गलत चीज़ें करनी है, गलत चीज़ें कर करके कर करके कर करके अपना पैर ऊपर करना है कि भाई मैं बहुत अच्छी हूँ, दूध की धुली हूँ। आज की डेट में तुम ये बोलती हो कि तुम्हारे पति की वजह से तुम्हें ये सब झेलना पड़ रहा है, सब कुछ तुम्हारे पति की वजह से हो रहा है। तो मैं ये कहूँगी कि ये कौन सा बात हुई, मुझे ये बात समझ में नहीं आई। हर इंसान की ज़िंदगी, मौत, हर चीज़ भगवान ने खुद लिखी है ऊपर, है ना। किसी को अगर ऊपर जाना है, उसका समय आ चुका है तो वो जाएगा, लेकिन उस चीज़ के ऊपर इतना ज़्यादा इशू क्रिएट करना कि हाँ वो चले गए तो मुझे ये सब करना पड़ रहा है। मान लो कि अगर वो ना गए होते, तुम चली गई होती, तो क्या वो तुम्हारे बच्चे को नहीं पालते, वो अपनी जिम्मेवारियाँ पूरी नहीं करते, या वो क्या ऐसा नहीं करते? मेरे ना समझ से तुम बिल्कुल बाहर हो रही हो। तुम जानबूझ के ये सब चीज़ें करती हो और तुम खुद कंफ्यूज हो कि तुम्हें किसको ब्लेम करना है? और तुम अपना जो दुश, जो भी है तुम्हारे अपने प्रॉब्लम्स हैं ना, जो भी तुम्हारे अपने दिक्कत वाली चीज़ें हैं, वो तुम दूसरे के ऊपर ब्लेम करना चाह रही हो इस टाइम पे, हर चीज़ को दूसरे के मत्थे मढ़ देना चाह रही हो, बिकॉज़ तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम दुनिया में कोई गलती करती ही नहीं हो। सच्चाई ये है कि तुम दूध की धुली बन के घूमने की कोशिश करती हो, जबकि सबसे ज़्यादा कीचड़ में नहाई हुई औरत तुम ही हो, है ना। नहाई हुई क्या, मैं तो कहूँगी डूबी हुई औरत हो तुम कीचड़ में, है ना। और तुम दुनिया के सामने ये दिखाने की कोशिश बार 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 रिपीट मोड पे करती हो कि भाई मैं दूध की धुली हूँ, जो चला गया दुनिया छोड़ के वो बहुत गंदा था, जो पीछे रह गए वो बहुत गंदे हैं, सब लोग दुनिया पूरी गंदी है, लेकिन तुम ही हो जो दूध की धुली हो, सती सावित्री हो, है ना। सीता माता से भी ज़्यादा प्योर तुम हो। मैं तो क्या ही बोलूँ तुम्हारे बारे में, ये सब चीज़ों का ना वहम तुम्हारे अंदर है। और अभी जो तुम घर उजाड़ रही हो लोगों के, उसके ऊपर भी मैं अगला वीडियो लेकर आने वाली हूँ, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और कमेंट में अपनी राय ज़रूर छोड़ना। काफ़ी सारे कमेंट्स हैं जिन पे मैं अभी रिप्लाई कल नहीं कर पाई। कल थोड़ा सा वीडियोस अपलोड किए थे, उसके बाद मेरी थोड़ी तबीयत ढीली सी थी तो मैंने ध्यान नहीं दिया वीडियोस पे यूट्यूब पे, लेकिन अभी मैं थोड़ा दूंगी ध्यान। तो आप लोग कमेंट ज़रूर करना भर भर के। और अभी जो मैंने कम्युनिटी में वीडियो लगाया है केडी का, मतलब लाइव लगाया है, उस लाइव के अंदर उन्होंने बहुत सी चीज़ें हैं जो शेयर की हैं, उसके ऊपर मेरा अगला वीडियो आने वाला है, तो आप लोग वेट कीजिएगा, उसको देखिएगा और लाइव आप ध्यान से सुन लीजिएगा। बिकॉज़ आप लोग बोलते हो ना, जो इनके अंधभक्त हैं वो बोलते हैं कि हमें प्रूफ नहीं है, हमें ये नहीं है, हमें वो नहीं है। तो आज जिस लक्ष्मी का घर उजाड़ने की कोशिश हो रही है वो लक्ष्मी खुद अपने मुंह से बोल रही है। जिस केडी का घर उजाड़ दिया गया है वो केडी खुद अपने मुंह से बोल रही है। तो आप लोग ये बोल ही नहीं सकते कि ये चीज़ मैं अपनी तरफ से कुछ भी बना के बोल रही हूँ। इसी वजह से मैंने शायद वो वीडियो भी शेयर किया है लाइव, क्योंकि उस लाइव के अंदर उन्होंने आज खुल के अपने दिल की बात बोली है। तो मुझे लगता है कि जब मैं reaction देती हूँ तो मुझे जो चीज़ जैसी नज़र आ रही है वैसा मेरे को बोलना चाहिए, है ना। बहुत से लोग अभी बहुत सी बातें करेंगे, उस लाइव को मेरी कम्युनिटी पे देख के इतना ज़्यादा शौक हो जाएंगे, तो ज़्यादा सदमे में जाने की ज़रूरत नहीं है। मेरा दिल गया, मेरा चैनल अपना है, तो मेरा मन करेगा मैं जिसका मर्जी शेयर करूँगी, ठीक है। तो मैं जो चाहूँगी मैं वही अपने चैनल पे डालूँगी। बाकी मैं किसी से कोई मतलब रखती नहीं हूँ, किसी से मेरा कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, किसी से कोई मन मुटाव नहीं है मेरा, है ना। बाकी रही बात cyclone की, तो इस पर मैं पहले से reaction देती आई हूँ और आगे भी दूंगी। जिसके अंदर दम हो रोक लेना तो रोक लो, ठीक है। तो मैं मिलती हूँ आपको अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।